आप देख रहे हैं CN24।
उन सड़कों से अपना ध्यान हटाइए।
और ले आइए गांव के इन लोगों पर। आज हम मौजूद हैं gorakhpur के रायगंज गांव में, जहां पर गांव की जनता अब आपको बताएगी कि modi सरकार के 4.5 साल और योगी सरकार के लगभग 2 साल के कामों का गांवों पर कितना असर हुआ है। मैं स्वराज श्रीवास्तव इस वक्त मौजूद हूं gorakhpur के रायगंज गांव में और यहां पे मेरे साथ मौजूद है रायगंज गांव के लोग। इनसे हम पूछेंगे इनके जीवन पर इन सरकारों के काम का कितना असर हुआ है, ये अब आपको खुद ही अपनी जबानी बताएंगे। तो मैं आपसे ये जानना चाहता हूं कि रायगंज गांव, जो कि मुझे लगता है जब मैं रास्ते से आ रहा था तो मैंने देखा जो स्थिति इस गांव की है, क्या कहना चाहेंगे आप कि अभी तक इस जो modi सरकार के 4 साल लगभग बीत चुके हैं, 2019 का चुनाव आने वाला है, क्या कहेंगे कि आप 2019 में जब वोट देने जाएंगे तो उनके कामों को अगर आप समीक्षा उसकी करेंगे तो क्या कहना है आपका उस पर?
सर देखिए, उनके कामों का जो मतलब है वो तो ठीक है, लेकिन कुछ ज़्यादा खास काम नहीं किए हैं और किसानों के लिए तो कुछ भी नहीं किए हैं वो। यहाँ पे देखिए, बड़े पैमाने से जो है आता है जो भी काम, तो हम किसानों तक चौंप ही नहीं पाता है वो। बिचौलिए सब खा जाते हैं और दुनिया भर के नियम कानून वहाँ से वो लोग बनाते हैं, लेकिन गांव के किसानों को एक भी नहीं मिल पाता है। और हम लोग का जो स्थिति पहले था वही आज भी पड़ा हुआ है।
उससे बदतर हो गया।
तो
ये लोग बड़ी बड़ी बातें करते हैं, बस किसानों के लिए ये किया वो किया, लेकिन कुछ नहीं किए हैं ये लोग। और नहीं तो गांव के लोग जो है सर, बछवा जो ये छोड़ देते हैं। अब योगी जी ने कहा कि बछवा को कटवाया नहीं जाएगा, रोक लगा दिए हैं, तो सब बछवे जो है खेतों में जाकर के चर रहे हैं, फसलों को नष्ट कर रहे हैं और वो पैदावार पे उसका बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ रहा है।
आप किसानी करते हैं सर, तो किसानों को लेकर के भी सरकार के काफी दावे थे कि किसानों की आय दुगनी होगी ये सबों पे, उस पे आप क्या कहना चाहेंगे, कितना फर्क पड़ा है अभी तक?
नहीं तो सर, किसान तो पहले से ज़्यादा जो है कि इस समय बेहाल हो गया है। ये बछड़े जितने फालतू हमारा पशु घूम रहे हैं, हम लोग का गोभी बैगन जो भी है सब लगा सब नाश कर दे रहे हैं। और इस योगी सरकार में तो हम लोग एकदम संतुष्ट नहीं है इससे, क्योंकि हम उसके बगल के रहने वाले हैं, हम उसके पड़ोसी हैं, gorakhpur में हम रहते हैं। और जब gorakhpur की ये हाल है तो बाहर में क्या करेंगे भगवान जाने। हम लोग गरीब लोग सब लोग परेशान हैं और खेत में बछड़े जितने आ रहे हैं चर के रात में चर जा रहे हैं और उसके बाद सुबह में जा कर के अपना किसी बागीचे में कहीं जा कर के लुका जा रहे हैं। हम लोग क्या करें, परेशान है बछड़ों से।
दिन भर काम कर रहे हैं, रात भर खेत में वो बछड़ा रखा रहे हैं। सरकार को चाहिए कम से कम कि बछड़ों के खेत के मतलब सुरक्षा के लिए उसको तार से गिरवाने के लिए किसानों को कुछ मतलब उस पर मतलब योगदान देना चाहिए, छूट देना चाहिए कि भाई चलो आपका नुकसान हो रहा है तो हम उस पर मतलब थोड़ा आपको ये मतलब वो दे रहे हैं सब्सिडी, आप खरीदिए उस चीज़ को। तो ऐसा कुछ है नहीं, बाकी सब वही है कागजों में जो चल रहा है चल रहा है, बाकी किसान भी हाल ही है।
जी तो योगी जी, आप ध्यान से सुनिए इन किसानों की आवाज। ये कह रहे हैं कि सिर्फ कागजों पर ही सारे काम हो रहे हैं, धरातल पर कुछ भी नहीं उतर रहा है। इसीलिए मैं कह रहा था कि हिंदुस्तान की आधी आबादी जो गांवों में रहती है, हिंदुस्तान जिसे गांवों का देश कहते हैं, उस गांव की जनता क्या कह रही है, यही हम आपको सुनाने के लिए आज यहां पर आए हैं। आप लोगों से भी बात करेंगे, आप युवा भी हैं, रोजगार को लेकर के ये सारी चीजें जो गांव की स्थिति है उसको लेकर के क्या कहेंगे?
कोई देखिए रोजगार नहीं है यहाँ पे, किसी को रोजगार नहीं मिला है। योगी सरकार से सब कोई बेहाल है, कोई रोजगार नहीं है। और सबसे पहला तो है हम लोग किसानी करते हैं, हम लोग भी इंटर हाई स्कूल पढ़े भी हैं, लेकिन देखिए हम लोग किसानी करते हैं, कोई रोजगार मिला ही नहीं आज तक हम लोगों को। अभी तक देखिए हम लोग को बहुत परेशान किए हैं बछड़े सब। खेत में लगाते हैं, रात को दिन में काम करेंगे, रात में कितना रखाएंगे हम लोग, और सब फसल बर्बाद कर दे रहे हैं। पालक लगाए थे, नेनुआ लगाए थे, सब जाके बर्बाद कर रहे हैं, चढ़ जा रहे हैं। तो ये बताइए इनके सरकार से हम लोग कुछ भी नहीं संतुष्ट हैं। बस इनका एक बात है, बात इनका है, बड़ा बड़ा फेंकते हैं और कुछ नहीं करते हैं। योगी सरकार से हम लोग संतुष्ट नहीं हैं।
यानी सिर्फ बातें हैं, कोई काम नहीं, ये कह रही है रायगंज गांव की जनता। मैं आपसे यह भी जानना चाहता हूं कि जो काला धन विदेश से लाने की बात की गई थी, भ्रष्टाचार, महंगाई, उन सब पे गांव के लोगों की क्या स्थिति है, वो उस पे क्या कह रहे हैं?
देखिए, ये लोग बोले थे काला धन लाएंगे, किसानों को खुशहाल बनाएंगे, लेकिन सर कोई काम नहीं हुआ। काला धन तो नहीं आया विदेश से, लेकिन सरकार के ऊपर थोड़ा भी जू नहीं रेंगती है कि जिस किसान ने मुझे बनाया, सपोर्ट किया, उस किसान के लिए भी कुछ किया जाए। ये सरकारें जो है अंधी हो चुकी हैं और इनको उठा करके फेंक देना ही बेहतर है।
अच्छा, आपने अभी नोटबंदी की बात की, मैं जानना चाहता हूं नोटबंदी को अगर आपको सिर्फ इतना कहना हो कि नोटबंदी पास या फेल, क्या कहेंगे आप उस पर?
नोटबंदी फेल।
आप क्या कहना चाहेंगे?
फेल हो गया सर, फेल हो गया।
फेल है, फेल है।
फेल।
तो सभी लोग कह रहे हैं नोटबंदी फेल, आप क्या कहना चाहेंगे सर?
फेल ही है सर।
यानी नोटबंदी जिसे modi सरकार ने काफी बड़ा कदम बताया था काला धन के रोकने के लिए, वो नोटबंदी को गांव की जनता कह रही है कि वो फेल हो चुकी है। मैं आपको सिर्फ गांव की स्थिति दिखा रहा हूं कि गांव के लोग क्या कहते हैं। ऐसा भी नहीं है कि यहां पर जो लोग मौजूद हैं ये हिंदुस्तान की आवाज नहीं है, यही लोग हैं जो हिंदुस्तान की आवाज बन रहे हैं। और उन सरकारों को, उन हुक्मरानों को ये सभी सुनना होगा, क्योंकि 2019 में ये वही जनता है जो आपको वोट देने आएगी।
शौचालय की क्या स्थिति है यहाँ पर? जो शौचालय बनाने के लिए modi जी ने इतने धन खर्च किए, उसको लेकर के क्या स्थिति है गांव में?
सर देखिए, यहाँ पे शौचालय तो है, पिछले 4-5 सालों में एक भी नहीं बना। 4-5 साल पहले जो भी बना हुआ था, मतलब पहले के जो प्रधान थे उन्हीं के कार्यकाल में बना हुआ है, और इस प्रधान के कार्यकाल में एक भी शौचालय नहीं बना हुआ है। और बना भी है तो वही बना हुआ है कि किसी का लैट्रिन का सीट ही नहीं ठीक है, तो किसी का दरवाज़ा ही नहीं लगा हुआ है। अब मैं अपनी पर्सनल बात कर रहा हूँ, मुझे एक भी शौचालय नहीं मिला हुआ है और मेरे परिवार में टोटल 11 लोग हैं। और सोच लीजिए कि जिस परिवार में एक ही शौचालय हो, 11 लोगों को जाना हो तो क्या कंडीशन होता होगा।
तो क्या अभी भी क्या गांव के लोग शौच करने के लिए बाहर जा रहे हैं क्या?
हम लोग को बहुत दिक्कत हो रही है सर। जा रहे हैं,
जा रहे हैं, बाहर जा रहे हैं।
मतलब स्थिति बदली नहीं है अभी भी?
स्थिति कुछ नहीं बदली है, वही पहले का स्थिति चल रहा है। औरतें जो है मतलब एक आध बना हुआ है तो जाती हैं, नहीं तो बाकी पुरुष वर्ग जो है बाहर ही जा रहा है।
आप भी बोलिएगा अभी।
और खेतों में पिछले साल मैं बच गया, सांप ने काट लिया होता मुझे। अब क्या किया जाए, ऐसी परिस्थिति है, ऐसी सरकार है कि कुछ दे ही नहीं रही है, तो किसी तरह से जीवन यापन किया जा रहा है सर।
देखिए, पहले जो प्रधान थे उनसे हम लोग को लाभ मिला था, शौचालय बना था, और इस बार जो प्रधान हुए हैं शौचालय बनवाए ही नहीं, उसका पैसा भजा लिए हैं, पेंट वेंट मरवा के उसका पैसा भजवा लिए हैं, कोई काम नहीं।
कोई काम नहीं हुआ।
मतलब पुराना जो शौचालय बना था उसी को नया पेंट करवा करके
हाँ,
हाँ, वही अपने नाम से पास करवा के उसी का पैसा भजा लिए हैं, और हम लोग को मालूम ही नहीं हुआ।
उसी पर ही।
अभी देख शौचालय की स्थिति देखिए, दरवाज़ा भी उसमें लगा ही नहीं है शौचालय में।
दरवाजा भी नहीं लगा। आइए थोड़ा उसको भी हाईलाइट कर दीजिए।
आइए जरा दिखाइए मुझे वो इज्जत घर स्वच्छ भारत मिशन, लेकिन उस स्वच्छ भारत मिशन की स्थिति क्या है जरा सामने देखिए।
हाँ,
दरवाजा नहीं है, बाल्टी रखी हुई है, टूटी है। ऐसे में इसे आप इज्जत घर कहेंगे या कुछ और कहेंगे, ये आपको तय करना है।
या बेइज्जत कर।
क्या स्थिति इसकी? और दरवाजा क्यों नहीं लगा अभी तक यहाँ पर?
सर वो बोल रहे हैं सर कि पैसे ही नहीं आए हैं, पैसे ही नहीं मिले, और पैसे जो है सरकार घाटे में जा रही है, और तमाम प्रकार के मतलब बहाने लोग बना रहे हैं और कुछ दे नहीं रहे हैं।
मैंने सर जी प्रधान जी से कहा इसमें दरवाज़ा लगवा दीजिए, तो प्रधान जी बोल रहे हैं जो प्रधान बनवाया है वही दरवाज़ा लगवाएगा, और जो तुम्हारा प्रधान बनवाया था वही दरवाज़ा लगवाएगा, हम नहीं लगवा सकते हैं दरवाज़ा। और इस पे, हाँ, और इस पे पैसा भी भज गया।
स्थिति ये तक है मतलब। अच्छा, इसका पैसा भी हो चुका है।
हाँ, इसका पैसा भी वो प्रधान जी तो भजाए ही थे, ये प्रधान भी भजा लिए पैसा इसका दोबारा इसी पे पेंट उंट करके।
तो देखिए, ये स्थिति है गांवों की, जहां पर शौचालय को लेकर प्रधानमंत्री लाल किले से तो लगातार बयानबाजी करते हैं, पर यहाँ पर असल स्थिति क्या है ये मेरे पीछे आप देख सकते हैं। मुझे ज़्यादा कुछ कहने की इसमें ज़रूरत नहीं। अब मैं अभी जब आ रहा था तो मुझे रास्ते में कुछ लोगों ने बताया कि रायगंज में कोई अस्पताल नहीं है। तो क्या स्थिति है अस्पताल की? क्या रायगंज में सच में कहीं दूर दूर तक कोई अस्पताल नहीं है?
जी सर, रायगंज तो 22 टोले 23 टोले का गांव है, 24 टोले का गांव है रायगंज। और रायगंज में 24 टोले में कहीं अस्पताल की व्यवस्था नहीं है। यहाँ से अगर किसी किसान को अगर तबीयत खराब होता है या कोई बात हो जाता है तो वो किसान 3 किलोमीटर 4 किलोमीटर या तो गाड़ी से जाए या तो पैदल जा करके अपना इलाज कराए, बेलवार में होता है।
अच्छा, बेलवार में होता है। जरा आप ये रास्ता देखिए मेरे पीछे, ये रास्ता अगर रात के अंधेरे में आप इस पे देखेंगे तो शायद आपको चलने में भी यहाँ डर लगे। से 3 से 4 किलोमीटर दूर जाने पर एक अस्पताल है। अब सोचिए अगर रात में अचानक किसी की तबीयत खराब हो जाती है तो वो वहां तक कैसे पहुंचेगा। अच्छा, रायगंज जो बेलवार का आप अस्पताल बता रहे हैं, उससे फिर कोई दूसरा अस्पताल यहाँ पे कोई अस्पताल नहीं है। आपने एक योजना का नाम तो सुना होगा, आयुष्मान भारत योजना। योजना क्या है? 5 लाख तक का इलाज गरीबों का मुफ्त होगा। सोचिए जहां एम्बुलेंस भी नहीं पहुंच रही है वहां पर ऐसी योजनाएं कितनी कारगर साबित होंगी, ये सोचने वाली बात है जब पूरे रायगंज में ही कोई अस्पताल नहीं है। इसलिए जरूरी है कि ऐसी योजनाओं को शुरू करने से पहले कम से कम एक एम्बुलेंस की व्यवस्था करा दी जाए, ताकि गांव के लोगों को अगर कभी जरूरत पड़े तो उन्हें किसी का मुंह ना देखना पड़े।
6:30 बजे फ़ोन किए थे तो पूछे तुम्हारा दिक्कत क्या है, तो मैंने बोला कि सर मुझे राशन नहीं मिल रहा है। तो बोले ठीक है, तुम्हारा लिस्ट में नाम नहीं है, चढ़ा देंगे तो मिलेगा। लिस्ट में नाम भी चढ़ाए, लेकिन फिर भी आज जो है 2 महीने का दिन बीत गया सर, मुझे राशन नहीं मिला। तो मैं इसीलिए सर मैं काफ़ी परेशान चल रहा हूँ। और इस योगी और modi सरकार की बात किया जाए तो भारत के इतिहास में जो है सबसे गड़बड़ सरकार जो है यही आई हुई है।
ना क्या जो हम लोग बोते हैं वही नहीं मिलने वाला है। और ये जो गेहूं और धान का रेट बना दिए, इसे किसान का कुछ भला होने वाला नहीं है। जो भी सब्जी की खेती होती है उसका ना कोई रेट है, ना कोई मार्केट है, ना कोई वैल्यू है। ये सारा सिस्टम खराब कर दिए हैं। और किसानों का बीमा कहते हैं, बीमा कंपनी 2 मिनट में बीमा कर लेती है और किसान का क्षति होता है तो 2 मिनट में भुगतान क्यों नहीं करती है बीमा कंपनी? उसके बाद यहाँ जाओ, ये खान ले आओ और यहाँ से इनको दस्तखत कराओ, क्या जरूरत है बीमा करने के लिए? हमारे पास आती है, हमारा नुकसान हुआ हम बताएंगे ना कि कितना नुकसान होता है, लेकिन कुछ नहीं है। और योगी जी की बात हुई एकदम समझ लीजिए हम लोग जो बो रहे हैं उसके खाने के लिए लाल हो गए हैं और ये लोग आए दुगना करने की बात करना है। ये सबसे बड़ा घटिया सरकार है। ये जो कभी जो किसानों के लिए कुछ नहीं सोचा है, अपने 3 लेयर की स्थिति में घूमते हैं, उनके लिए कुछ नहीं है। हम लोग किसान आम आदमी है, कोई लेयर नहीं है, कोई सुरक्षा नहीं है। और ऐसे बोलते हैं यहाँ पर थाने पर जाइए तो दबंग है, कोई किसी का सुनता नहीं है, जबरिया कर देते हैं, सबको गाली देते हैं। ऐसे इनकी सरकार है, कोई सुनवाई नहीं होती है सर।
तो ये स्थिति है इस गांव की। अगर 2 मिनट में फसलों का या किसानों के लिए बीमा होता है तो आखिर 2 मिनट में उसका भुगतान क्यों नहीं होता? हमारे साथ महिलाएं भी हैं पीछे, उनसे भी बात करते हैं। अम्मा का हाल बा यहाँ?
भर माटी खोलते हैं, रात के हाय हाय करते हैं, कुछ नहीं पाते हैं। 2-4 किलो लेकर के बाजार में जाते हैं तो हू हू कह के 10-5 रुपया में लेके सब आवत बेच के का खाई सब जनता। जनता जवन है कि परेशान बाटे, जवन वहाँ से मिले के चाहिए तवन अगला दाब के धैले तक कुछ बढ़ता नहीं है यहाँ। और सब परेशान है यहाँ देश में, कुछ तो नहीं हुआ है।
ये महिलाएं बोल रही हैं इस रायगंज गांव की।
आप देख रहे हैं CN24।